इधर योगी मंत्री मंडल में नव नियुक्त राज्य मंत्री दानिश आजाद अंसारी का कहना है कि जिन लोगों नी एकृत किया है ऐसे लोगों के खलाफ कड़ी का रवाय की जाएगी ऐसे अपराधियों को या तो यूपी छोड़ना होगा या फिर अपराध योगी टू में कुल बावन मंत्री ने शपत नी लेकिन एक नाम सब को चौंकाने वाला था वो था दानिश आजाद अंसारी का क्योंकि दानिश विधायक भी नहीं है विधान परशेश चरस भी नहीं है चात्र राजनीती से अगर हम कहें तो शुरुवात की है और अब राज के लिए निश्वात भाव से कार कर रहा था और नेशेत तोर पे मेरे लगन को मेरे निश्ठा को संगठन ने देखा और मुझे इतनी बड़ी जिमेदारी दी कहां से शुरुवात ही किस विचार धारा से प्रभाई दोकर एबी वीपी जॉइन किया कहां पढ़ाई करने आए जा मैंने बीकॉम किया और वहीं से मैं चात्र राजनीती में आया एक सवाल यह कि आप मुस्लिम समुदाय से आते हैं माना जाता है कि वो बीजेपी के साथ नहीं रहता तो कभी विरोध का सामना करना पड़ा घर में परिवार में रिस्तेदारों के बीच के रहे या बीजेपी की विचारधारा की तरफ क्यों जा रहे हो नहीं मेरे परिवार ने और मेरे समाज ने मेरे समाज के जो आम लोग हैं उन्हेंने कभी इसका विरोध नहीं किया मंत्री मंडल में आप आ गए हैं विभाग का इंतजार है जो भी दायत तो मुझे पार्टी देगी सरकार देगी मैं उस दायत का पुरी इमानदारी से निर्वान करूंगा साथ आंब शुक्ला इब गंगा लख नहीं